जब जब हम कांग्रेस से पराजित हुए हैं, तब तब हमें सत्ता में वापस लाने का काम सिंधिया परिवार ने किया है। जब कांग्रेस की सरकार गिराकर जनसंघ की सरकार बनवाई थी, वैसा ही काम ज्योतिरादित्य सिंधिया ने किया है। यह बात पूर्व मुख्यमंत्री उमा भारती ने gwalior में सिंधिया परिवार के पक्ष में तारीफों के पुल बांधते हुए कही। इस दौरान उन्होंने सिंधिया को लेकर कहा कि मेरे भतीजे मेरे प्राण में बसते हैं, ना मैं भूलूंगी और ना बीजेपी। देखिए ये रिपोर्ट। चुनावी दंगल में उतरी पूर्व मुख्यमंत्री उमा भारती, मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया को लेकर कही दिल की बात। मेरे भतीजे मेरे प्राण में बसते हैं, ना मैं भूलूंगी और ना बीजेपी, बोली उमा भारती। लोकसभा चुनाव के सियासी दंगल में पहली बार चुनाव प्रचार के लिए मैदान में उतरी पूर्व मुख्यमंत्री उमा भारती ने केंद्रीय मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया के समर्थन में वोट मांगे। इस दौरान उमा भारती ने सिंधिया परिवार की तारीफ करते हुए कहा कि मेरे तो भतीजे ज्योतिरादित्य सिंधिया में प्राण बसते हैं। जब जब हम कांग्रेस से पराजित हुए हैं, तब तब हमें सत्ता में वापस लाने का काम सिंधिया परिवार ने किया है। जब कांग्रेस की सरकार गिराकर जनसंघ की सरकार बनवाई थी, वैसा ही काम ज्योतिरादित्य सिंधिया ने किया। जब कांग्रेस की सरकार गिराकर भाजपा की सरकार बनवाया, वह एक ऐसा चिराग है जिसके आने से आज उजाला हो गया है।
मेरा भतीजे में तो मेरे प्राण बचते हैं और ना मैं भूलूंगी ना बीजेपी भूलेगी कि जब जब हम कांग्रेस से पराजित हुए हैं तो वापस हमें सत्ता में लाने का काम सिंधिया परिवार ने ही किया है। एक बार अम्मा ने किया था जब उनने कांग्रेस की सरकार गिरा करके जनसंघ की सरकार बनवा दी थी, और वही काम फिर ज्योतिरादित्य ने किया जब कांग्रेस की सरकार बना गिरा करके बीजेपी की सरकार बनवा दी। इसलिए वो तो सिंधिया वंश का एक ऐसा चिराग है जो हमारे घर में आके उजाला हुआ है, और मैं तो उनके साथ, मतलब आप समझ लीजिए कि वो मुझे सबसे प्राण प्रिय भतीजा है मेरा।
लेकिन भोपाल में एक जो घटना हुई है काफी विवाद हुई है।
अब वो चुनाव जीतेंगे, वो वो बहुत सरल और विनम्र हैं। उनको लोग कहते हैं वो महाराज करने, बिल्कुल नहीं। अब मैंने लोगों को कहा आप भाई कह के देखो, आप बेटा कह के देखो, वो ऐसे ही जवाब देंगे आपको। वो सरल विनम्र संस्कारी नौजवान है, उसको कोई आकांक्षा नहीं है, कोई महत्वाकांक्षा।
वहीं इस दौरान प्रदेश में बढ़ते यौन शोषण के मामलों को लेकर पूर्व मुख्यमंत्री उमा भारती ने कहा कि यह चिंता का विषय है, सरकार तुरंत कार्रवाई करती है। हम किसी भी अपराध को बचाने की चेष्टा नहीं करते हैं। जब कांग्रेस शासित राज्यों में ऐसी घटना होती है तब वह कोई भी बात नहीं बोलते हैं, लेकिन हमारी सरकार तत्काल एक्शन लेती है।
ये सब बहुत चिंता का विषय है। सरकार तुरंत कार्रवाई करती है और हम किसी भी अपराधी को बचाने की चेष्टा नहीं करते। जबकि जब कांग्रेस शासित राज्यों में ऐसी घटना होती है तो कांग्रेस के नेता एक लफ्ज़ नहीं बोलते और उनको बचाने की कोशिश करते हैं, लेकिन यहाँ पर उल्टा होता है। एक पुलिस वाला कह दे कि कभी अपराधी को पकड़े जाते समय किसी हमारे एमएलए या एमपी का फ़ोन गया हो या बीजेपी के नेता का, नहीं, हम ऐसी ऐसी घटनाओं की निंदा करते हैं और तुरंत कार्रवाई हो। हमने शिवराज जी के समय पर फास्ट ट्रैक कोर्ट बनाया है।
कि इस प्रकार के अपराधियों को तुरंत सजा मिलनी चाहिए। शिवराज जी का भारत में एक अनूठा प्रयास था फास्ट ट्रैक कोर्ट बनाने का ऐसे अपराधियों के लिए।
कुल मिलाकर देखा जाए तो अपने भतीजे के लिए चुनाव प्रचार करने पहुंची उमा भारती ने एक बार फिर अपने बयानों से प्रदेश की सियासत में हलचल पैदा कर दी। Bureau report, MP news, Gwalior.